हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आइए देखते हैं साइंस का एक और नया प्रैक्टिस सेट। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको सभी विषयों का प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा जो परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं। सर्वग्राही कौन से रुधिर वर्ग का होता है? ए, बी, ए बी या फिर ओ? तो सर्वग्राही ए बी रुधिर वर्ग का होता है, इसलिए ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस एक जीव में पसलियों की संख्या सबसे अधिक यानी चौबीस होती है? मगर, मानव, मत्स्य या फिर सांप? तो मानव <clears throat> पसलियों की संख्या चौबीस होती है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। आयोडीन युक्त हार्मोन है एड्रेनालिन, इंसुलिन, थायरॉक्सिन या इनमें से कोई नहीं। तो आयोडीन युक्त हार्मोन जो है वह थायरॉक्सिन है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। मानव शरीर में पृच्छ कौन सी संरचना में संलग्न होता है? क्षुद्रांत, बृहदांत, अमाशय या फिर पित्ताशय? तो मानव शरीर में पृच्छ में बृहदांत्र संरचना में संलग्न होती है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। सामान्य व्यक्ति में दिल की धड़कन की औसत दर होती है, कितनी होती है? बयासी, बानबे, बहत्तर या फिर नब्बे? तो सामान्य व्यक्ति में दिल की धड़कन की औसत दर बहत्तर होती है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। संपूर्ण शरीर के द्रव्यमान का कितने प्रतिशत रक्त की मात्रा होती है? आठ प्रतिशत, सात प्रतिशत, ग्यारह प्रतिशत या फिर तेरह प्रतिशत? तो संपूर्ण शरीर के द्रव्यमान का सात प्रतिशत रक्त की मात्रा होती है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। रक्त जमने में किस तत्व की भूमिका होती है? M G, C A, F E या फिर सी ओ? तो रक्त जमने में सी ए तत्व की मुख्य भूमिका होती है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। यदि किसी व्यक्ति की रुधिर वाहिकाओं की त्रिज्या कम हो जाए तो उसका रक्त दाब बढ़ेगा, घटेगा, उतना ही रहेगा या फिर पुरुषों में बढ़ेगा और महिलाओं में घटेगा। तो यदि किसी व्यक्ति की रुधिर वाहिकाओं की त्रिज्या कम हो जाए तो उसका रक्तदाब बढ़ेगा। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन सी मानव हार्मोन में आयोडीन मिश्रित होता है? ऑक्सीटोसिन, थायरॉक्सिन, प्रोजेस्टिन, टीओरेन या इनमें से कोई नहीं। तो निम्नलिखित में से थायरॉक्सिन जो है वह मानव हार्मोन में आयोडीन मिश्रित होता है, इसलिए ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। निषेचित अंडाणु के इम्प्लांटेशन के लिए गर्भाशय कौन सा हार्मोन तैयार करता है? ऑक्सीटोसिन, प्रोलैक्टिन या एस्ट्रोजन या इनमें से कोई नहीं। तो निषेचित अंडाणु के इम्प्लांटेशन के लिए गर्भाशय एस्ट्रोजन हार्मोन तैयार करता है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। मनुष्य के शरीर में पेशियों की कुल संख्या कितनी होती है? 600, 630, 639 या फिर 653। तो मनुष्य के शरीर में पेशियों की कुल संख्या छह सौ उनतालीस होती है। मनुष्य में मेरुदंड में कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? 12, 13, 31 या फिर 35। तो मनुष्य में मेरुदंड से 31 जोड़ी तंत्रिका निकलती है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर है? अनुमस्तिष्क में, कशेरुक रज्जु में, तंत्रिका कोशिका में या फिर परामस्तिष्क में। तो प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कशेरुक रज्जु पर है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। संसार का सबसे बड़ा परितंत्र है घास स्थल, सागर, वन या इनमें से कोई नहीं। तो संसार का सबसे बड़ा परितंत्र सागर है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। वायु एवं जल की क्रिया द्वारा भूमि का हटाव कहलाता है। अपरदन, लवण भवन, कैल्सी भवन या जीवाश्म भवन। तो वायु एवं जल की क्रिया द्वारा भूमि का हटाव अपरदन कहलाता है। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। हाइड्रोफाइट कहते हैं एक जलीय पौधे को, एक सामूहिक जानवर को, एक पौधीय रोग को या इनमें से कोई नहीं। तो हाइड्रोफाइट एक जलीय पौधे को कहते हैं, इसलिए ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा पौधा मरुद्भिद है? अमरबेल, नीम, करील या फिर सरसों। तो निम्नलिखित में से करील का पौधा मरुद्भिद है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पर्यावरण के अजैव अवयव का उदाहरण है वनस्पति, जानवर, वायु या ये सभी।
तो पर्यावरण के अजैव अवयव का उदाहरण वायु है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा यौगिकीकरण कौन है? कवक, हरे पौधे, प्रोटोजोआ, बैक्टीरिया। तो सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा यौगिकीकरण हरे पौधे हैं। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। एपिफाइट्स बहुत अधिक विकसित होती ऐसे पौधे होते हैं जो अन्य पौधे पर निर्भर करते हैं, तो यांत्रिक मदद हेतु निर्भर करते हैं। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। रेगिस्तान में पैदा होने वाले पौधे कहलाते हैं हाइड्रोफाइट्स, जोरोफाइट्स, इपीफाइट्स या फिर मेसोफाइट्स। तो रेगिस्तान में पैदा होने वाले पौधे जोरोफाइट्स कहलाते हैं। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। पारिस्थितिक निके की संकल्पना को प्रतिपादित किया था सी सी पार्क ने, ग्रीनेल्स ने, डर्बिन ने या फिर इनमें से कोई नहीं। तो पारिस्थितिकी निके की संकल्पना को ग्रीनेल्स ने प्रतिपादित किया था। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। सबसे स्थायी पारिस्थितिक तंत्र है वन, घास का मैदान, रेगिस्तान या फिर समुद्र। तो सबसे स्थायी पारिस्थितिकी तंत्र का है जो वह समुद्र है। निम्न में से कौन सा कृषि कार्य पर्यावरणीय दृष्टि से उपयुक्त है? कार्बनिक कृषि, किस्मों का उत्पादन, स्थानांतरित कृषि या इनमें से कोई नहीं। तो निम्न में से कार्बनिक कृषि कार्य पर्यावरणीय दृष्टि से उपयुक्त है। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। धूल प्रदूषण रोकने के लिए उपयुक्त वृक्ष हैं सीता, अशोक, नीम, पॉपुलर, महुआ। तो धूल प्रदूषण रोकने के लिए नीम सबसे उपयुक्त वृक्ष है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। वायुमंडल में उपस्थित ओजोन परत अवशोषित अवशोषित करती है आर्कटिक महासागर के ऊपर, अलास्का के ऊपर, अंटार्कटिका के ऊपर या इनमें से कोई नहीं। तो वायुमंडल में उपस्थित ओजोन परत अंटार्कटिका के ऊपर अवशोषित करती है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। वैश्विक तापन के फलस्वरूप हो सकता है समुद्र तल में वृद्धि, तटरेखा में परिवर्तन, फसल के स्वरूप में परिवर्तन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो वैश्विक तापन के फलस्वरूप तटरेखा में परिवर्तन हो सकता है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा।
मानव जनित पर्यावरण प्रदूषण कहलाते हैं पीड़ाहारी, प्रतिजैविक, परजैविक या इनमें से कोई नहीं। तो मानव जनित पर्यावरण प्रदूषण परजैविक प्रदूषण कहलाते हैं। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। ऊर्जा के किस रूप में प्रदूषण की समस्या नहीं होती है? कोयला, पेट्रोल, परमाणु या फिर सौर्य। तो ऊर्जा के सौर रूप में प्रदूषण की समस्या नहीं होती है। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। निम्नांकित में कौन अधिकतम ध्वनि प्रदूषण का कारण है? जेट उड़ान, पॉप संगीत, निर्वाचन सभाएं या इनमें से कोई नहीं। तो निम्नांकित में से अगर देखा जाए तो सबसे अधिकतम ध्वनि प्रदूषण कारण जेट उड़ान है। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। मानव त्वचा का अध्ययन करने वाली विज्ञान की शाखा कहलाती है डर्मेटोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री, फिजियोलॉजी या एनाटॉमी। तो मानव त्वचा का अध्ययन करने वाली विज्ञान की शाखा डर्मेटोलॉजी कहलाती है। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। अस्थियों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? ओरोलॉजी, सेरेमोलॉजी, ऑस्ट्रियोलॉजी या इनमें से कोई नहीं। तो अस्थियों का अध्ययन विज्ञान की ऑस्ट्रियोलॉजी शाखा के अंतर्गत किया जाता है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। जीवों के संक्रमण के विरुद्ध प्रतिरोध का अध्ययन किया जाता है इम्यूनोलॉजी, हीमोलॉजी, पैथोलॉजी या इनमें से कोई नहीं। तो जीवों के संक्रमण के विरुद्ध प्रतिरोध का अध्ययन इम्यूनोलॉजी में किया जाता है। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। रक्त में एंटीबॉडी एवं एंटीजन के अध्ययन को क्या कहते हैं? बायोलॉजी, हिस्टोलॉजी, गायनिकोलॉजी या सीरोलॉजी। तो रक्त में एंटीबॉडी एवं एंटीजन के अध्ययन को सीरोलॉजी कहते हैं। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। मछलियों से संबंधित अध्ययन कहलाता है लेपिडोप्टेरियोलॉजी, सिक्रोटोलॉजी, एक्थियोलॉजी या इनमें से कोई नहीं। तो मछलियों से संबंधित अध्ययन एक्थियोलॉजी कहलाता है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। वंशागति के नियमों के अध्ययन को क्या कहते हैं? वर्गीकरण विज्ञान, पारिस्थितिकी, कोशिका विज्ञान या आनुवंशिकी। तो वंशागति के नियमों के अध्ययन को आनुवंशिकी कहते हैं। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा।
मनुष्य के वातावरण को सुधारने से नस्ल सुधारने कहलाता है यूथेनिक्स, जीवाश्म विज्ञान, यूजेनिक्स या इनमें से कोई नहीं। तो मनुष्य के वातावरण को सुधारने से नस्ल सुधारने को यूथेनिक्स कहते हैं। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन कहलाता है ऑन्कोलॉजी, आर्गेनोलॉजी, सीरोलॉजी या न्यूरोलॉजी। तो कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन ऑन्कोलॉजी कहलाता है। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। जेनेटिक्स में किसका अध्ययन किया जाता है? कोशिका, मांसपेशियों का अध्ययन, निद्रा का अध्ययन या फिर आनुवंशिकता एवं गुणसूत्र। तो जेनेटिक्स में आनुवंशिकता एवं गुणसूत्र का अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। पारिस्थितिक विज्ञान इकोलॉजी का किससे संबंध है? कोशिका संरचना से, शरीर संरचना और वातावरण से, तंतु से या फिर चिड़िया से। तो पारिस्थितिक विज्ञान इकोलॉजी का संबंध जो है वह शरीर संरचना और वातावरण से है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जनसंख्या का अध्ययन कहलाता है Geography, कार्टोग्राफी, डेमोग्राफी या इनमें से कोई नहीं। तो जनसंख्या का अध्ययन डेमोग्राफी कहलाता है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। रेबीज के टीके की खोज किसने की? जेनर, डार्विन, लिस्टर या लुई पाश्चर। तो रेबीज के टीके की खोज जो है पाश्चर ने की। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। इनका पूरा नाम लुई पाश्चर था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी का जनक कौन है? लिस्टर, हार्वे, पाश्चर या फिर जेनर। तो आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी का जनक लिस्टर महोदय हैं। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। किसके द्वारा अनुवांशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी कहा गया है? कारेंस, वाटसन, मुलर या फिर मेंडल। तो वाटसन द्वारा अनुवांशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी कहा गया है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। रक्त समूह का आविष्कारक है Landsteiner, Louis Pasteur, Robert Koch या इनमें से कोई नहीं। तो रक्त समूह का आविष्कारक लैंडस्टीनर हैं। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। हृदय का पहला प्रतिस्थापन किसके द्वारा किया गया था? Doctor Louis Pasteur, doctor William Harvey, doctor Christian Barnard या इनमें से कोई नहीं। तो हृदय का पहला प्रतिस्थापन डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड द्वारा किया गया था। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा।
एडवर्ड जेनर निम्नलिखित में से किस रोग से जुड़े हैं? लकवा, ज्वर, विसूचिका या चेचक? तो एडवर्ड जेनर निम्नलिखित में से चेचक रोग से जुड़े हैं। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। विकास का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? अरस्तु, डार्विन, पाश्चर या फिर मेंडल? तो विकास का सिद्धांत डार्विन द्वारा प्रतिपादित किया गया था। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। हिस्टोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? मैमन, स्लाइडेन, रॉबर्ट हुक या फिर मियर? तो हिस्टोलॉजी शब्द का प्रथम प्रयोग जो है वह मियर ने किया था। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। किस प्रकार के ऊतक शरीर की सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं? एपिथेलियमी ऊतक, संयोजी ऊतक या फिर पेशीय ऊतक, या इनमें से कोई नहीं? तो एपिथेलियमी ऊतक के शरीर की सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। तो thanks for watching my video. अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू. जय हिंद, जय भारत।